बहुत स्वागत, आपके साथ मैं हूं ललित प्रजापति। अढ़ाई का अड्डा में आप देखना शुरू कर चुके हैं। गर्मा गर्म बहस आज हम इस मुद्दे पर करेंगे, जानेंगे, लेकिन आज की शुरुआत एक छोटे से इतिहास के साथ करेंगे। वो दिसंबर था, सर्दी शबाब पर शबाब पर आने को बेताब थी, लेकिन एमपी का सियासी ताप उबाल मारने वाला था। नई नई सरकार राजकाज संभाल रही थी, आला नेताओं को अनहोनी की आशंका तो थी, लेकिन उनका मन नहीं मान रहा था। आखिरकार एक दिन एक दिग्गज राजनेता और उसके खेमे के विधायकों के फोन बंद हो जाते हैं। इसके बाद पूरी राजनीति बेंगलोर और हरियाणा के रिसोर्ट के इर्द गिर्द घूमती रहती है। इस छोटी सी कहानी को याद रखिएगा। जनादेश भले ही आपने सुना दिया हो, लेकिन कांटे की टक्कर में सूबे की कुर्सी पर कब्जे का खेल क्रिकेट सरीखा हो चला है। सूत्रों के हवाले से खबर यह कि पीसीसी की तरफ से कहा गया जिला प्रभारियों को कि प्रत्याशियों पर पैनी नजर रखना है। आने वाले जो मिलने आने वाले उन पर भी, मिलने जुलने वालों पर, बातचीत करने वालों पर, एटसेट्रा एटसेट्रा। इससे पहले ब्यूरोक्रेसी पर हमला, आयोग की शिकायत, उससे पहले धीमे मतदान पर सवाल और उससे भी पहले अनियमित कर्मचारियों को शपथ ग्रहण का न्योता दे देना। तो जो पक्का वाला भरोसा था वो भ्रम की जमीन तक कैसे पहुंचा? पहले ओपिनियन पोल की बुनियाद पर खड़ी लगभग अति आत्मविश्वास, फिर विश्वास, फिर संदेह। क्या कांग्रेस के गिरते कॉन्फिडेंस की बानगी है या किसी और ही खेला में है कांग्रेस? इसी सवाल को सुलझाने की कोशिश आज करेंगे। पहले बयानों को सुन लीजिए।
नतीजों की बेला हो न जाए खेला, फिर वही डर, अपनों पर नजर।
डर उसी को होता है जिसकी पार्टी डगमगाती है, तो मुझे लगता है कि कांग्रेस का ये डर उनके लिए अच्छा है। और जहां तक रही बात भारतीय जनता पार्टी की, तो भारतीय जनता पार्टी अपनी उम्मीदवारी को लेके और अपनी विजय को लेकर बहुत ही ज़्यादा आश्वस्त है। और 3 दिसंबर को जो मतदान का फैसला आएगा वो भारतीय जनता पार्टी के हक में ही फैसला आएगा।
कांग्रेस ने लगाए दूत, घेराबंदी मजबूत।
जब भाजपा जैसी लुटेरी पार्टी हो जो जनतंत्र को खत्म करने पर आमदा हो, उसने बार बार इस चीज को साबित की भी किया हो, चाहे महाराष्ट्र हो, कर्नाटका के चुनाव, कर्नाटका की सरकार हो, मध्य प्रदेश की सरकार हो, तो ये है कि अपने नेताओं कार्यकर्ताओं से प्रॉपर संवाद कांग्रेस पार्टी पहले भी बनाती रही है, पहले भी रहा है संवाद, आज भी संवाद है। बाकी हाँ, मैं मानता हूँ ऑपरेशन लोटस जिसको भाजपा वाले बड़े ही छाती फुला के कहते हैं, वो इस देश के इतिहास पर काला धब्बा है।
3 दिसंबर कांग्रेस को किसका डर?
तो ये आपने छोटे से बयान देखे, छोटी सी रिपोर्ट भी आप इसे कह सकते हैं, किसको किसका डर है, कॉन्फिडेंस की कमजोर होती डगर है। बेहद खास पैनल पैनल हमारे साथ जुड़ी हुई है, उससे तारुफ आपका करवा देते हैं और फिर चर्चा का सिलसिला शुरू करेंगे। बृज गोपाल लोहिया साहब बीजेपी की तरफ से हमारे साथ जुड़े हुए हैं, सर बहुत बहुत स्वागत। डॉक्टर राम पांडेय कांग्रेस की तरफ से हमारे साथ जुड़े हुए हैं, पांडे साहब का भी बहुत बहुत स्वागत। सबसे पहला सवाल पांडे साहब आपसे भी आ, कि क्या कॉन्फिडेंस धीरे धीरे कमजोर होता जा रहा है क्योंकि बयान बार बार बदल रहे हैं, या अभी भी वही बात है जो नकुलनाथ ने कहा था कि भाई इस तारीख को शपथ ग्रहण है और आप सब पहुंच जाना? पांडे सर।
जी, कॉन्फिडेंस पूरा है, आत्मविश्वास भी पूरा है और जनता स्वयं बदलाव चाहती है, परिवर्तन चाहती है और शुरुआत से ही कहा था कि कम से कम 150 सीटों पर कांग्रेस जीतेगी। हमें अपने विधायकों पर भी विश्वास है, इसलिए हमने 230 विधायकों को टिकट भी दिया था। लेकिन भारतीय जनता पार्टी जो है वो षड्यंत्र में चोरी करने में बहुत माहिर है। जैसे अभी देश में देखा जाए तो 15 प्रदेशों में भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, 6 जगह चुनी हुई है और 9 जगह जुगाड़ की सरकार है। हम latest देखा जाए तो महाराष्ट्र के बारे में सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन आ चुका है कि जो महाराष्ट्र में जो बीजेपी की सरकार है, बीजेपी गठबंधन की सरकार है, ये अवैध सरकार है। यदि उद्धव ठाकरे इस्तीफा नहीं देते तो आज वहाँ के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे होते। तो भारतीय जनता पार्टी किसी भी स्तर तक कितने भी नीचे जा सकती है, तो सावधानी रखना हमें बहुत ज़रूरी है।
ठीक
और चूँकि जनता बदलाव चाहती थी तो परिवर्तन पक्का है।
ठीक, मैं आऊंगा इसी सवाल को लेकर, एक मेरा सेकंड क्वेश्चन रहेगा, लेकिन पहले लोहिया साहब आपका रिएक्शन। नौ जगह जुगाड़ की बात भी पांडे साहब ने की है, आप इसे कैसे देख रहे हैं? दरअसल क्या क्या है वो माया, वो बाली वाला सिस्टम तो नहीं है जहां आप खड़े हो जाते हैं आधी ताकत खींच लेते हैं? लोहिया साहब।
ललित जी देखिए, कुछ लोग जो खुद के बारे में सोचते हैं वही दूसरों के बारे में सोचते हैं, परंतु इतिहास क्या बताता है उसकी चर्चा भूल जाते हैं। 2018 में भारतीय जनता पार्टी को 109 सीट मिली थी, कांग्रेस को 114 सीट मिली थी। पूर्ण बहुमत कांग्रेस के पास भी नहीं था। जिन लोगों के साथ सरकार कांग्रेस ने बनाई थी उनके साथ हम भी बना सकते थे, परंतु अब सरकार में थे, हमने सरकार बनाने की कोई प्रयत्न नहीं किया। शिवराज जी ने अगले दिन 11 बजे जाकर अपना इस्तीफा सौंप दिया। प्रश्न इस बात का है कि कांग्रेस पार्टी की जहां सरकार बनी नहीं रही है, जनता आपको नकार चुकी है। तीन स्टैंड जो आप बता रहे हैं कि पहले इन्हें अति विश्वास था, फिर विश्वास कम हुआ, फिर अब संदेह में है और 3 तारीख तक ये सभी विधायकों को छोड़ देंगे क्योंकि इन्हें मालूम है कि वो जीत के नहीं आने वाले। 3 तारीख की दोपहर 12-1 बजे तक का सब है।
मूल बात यह है कि congress पार्टी की और जो पिछली सरकार गिरी थी जिसका दोष वो भारतीय जनता पार्टी को देते हैं, एक बात हमेशा याद रखें, पहली बार देश में ऐसा हुआ था कि छह मंत्रियों ने इस्तीफा देकर अपनी सरकार के खिलाफ बगावत की थी। वो बगावत सरकार के खिलाफ नहीं थी, वो बगावत थी congress के मुख्यमंत्री kamlanath जी की कार्यशैली के कारण।
ठीक।
वो बगावत थी दिग्विजय सिंह के काम करने के तरीके के खिलाफ।
हाँ नहीं, वही वही बात है ना कि जो भी मुखालफत कर रहा है, नाराज हो जा रहा है, जिसका भी हृदय परिवर्तित हो रहा है, बड़ी कॉमन बात है कि लोहिया साहब वो आपके पास चला आता है। मुझे याद है एक विधायक थे, आज उन्होंने कहा कि kamlanath जी उनके पिता तुल्य हैं, फिर अचानक से पता नहीं ऐसा क्या हुआ कि वो जाकर बीजेपी में शामिल हो गए। इस वजह से मैं आपसे पूछ रहा, कोई माया वाया है क्या?
देखिए, आप केवल छोटे दृश्य में देखेंगे तो आपको ये दिखाई देगा। congress पार्टी के उत्तर प्रदेश में दस विधायक थे, सात उसमें से समाजवादी पार्टी में शामिल हो गए।
ठीक।
गोवा में कहाँ शामिल हुए वो देख लीजिए, पश्चिम बंगाल में कहाँ शामिल हुए वो देख लीजिए।
<laughs>
प्रश्न है कि लोगों का congress के नेतृत्व के प्रति जो भ्रम है, जो नेतृत्व की अक्षमता है, उसके कारण कोई congress में नहीं रहना चाहता है और उसका डेस्टिनेशन अन्य जगहों पर कहीं और हो सकता है।
ठीक।
हाँ, वो मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़, इनमें भारतीय जनता पार्टी है, ये सच है।
ठीक, चलिए डॉक्टर राम पांडे लगातार हमारे साथ बने हुए।
परंतु congress.
पांडे साहब का एक रिएक्शन ले लेते हैं। लोहिया साहब आ रहे हैं आपके पास। पांडे साहब प्लीज।
जी जी, पिछले पाँच सालों में इकतीस चुनाव हुए हैं प्रदेशों के, जिसमें से भारतीय जनता पार्टी छह जीती है और पच्चीस आ रही है और पंद्रह राज्यों में इन्होंने सरकार बना ली है। तो सूटकेस तो इनका हमेशा तैयार रहता है और पैसे की इनके पास कोई कमी नहीं है। जैसा कि अभी हमने मीडिया में भी देखा, सोशल मीडिया में भी देखा कि नरेंद्र सिंह तोमर का जो बेटा है वो सौ सौ करोड़ पार पाँच सौ करोड़ अपने अकाउंट में ट्रांसफर करवा रहा है। तो एक केंद्रीय मंत्री का बेटा सौ करोड़, पाँच सौ करोड़, दस हजार करोड़ का घोटाला कर रहा है, तो इनके पचास केंद्रीय मंत्री हैं, तो पैसे की इनके पास कोई कमी नहीं है। आप देखिए ये जो भ्रष्टाचार का इन्होंने सबसे बड़ा जो घोटाला कर रखा है, ये जो बॉन्ड के माध्यम से जो पैसा ले रहे हैं, कोई कितना भी पैसा दे दे, नंबर दो में सुप्रीम कोर्ट कह रहा है भाई पार्टियों को कितना पैसा मिल रहा है पता चलना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट इनको बार बार फटकार लगा रहा है कि ये भ्रष्टाचार का पैसा है, आप इसको बताइए। तो इनके पास खरीद फरोख्त करने के लिए कोई कमी नहीं है, ईडी की कोई कमी नहीं है, कोई नहीं आता है तो ईडी भेज देते हैं।
हम्म।
अजीत पवार कहाँ थे, ये हेमंत बिस्वा शर्मा कहाँ थे, मुकुल रॉय कहाँ थे, नारायण राणे कहाँ थे? तो ये साम दाम दंड भेद सारे ये षड्यंत्र भारतीय जनता पार्टी अपनाती है।
ठीक,
इससे जो देश का जो है दुरुपयोग हो रहा है और देश देखा जाए तो ये देश के लिए बहुत घातक स्थिति है। जहां का जहां तक हम चुनावों की बात करें तो हम शुरुआत से ही कह रहे थे कि कम से कम हम डेढ़ सौ सीटों से ज्यादा जीतेंगे। भारतीय जनता पार्टी इसलिए अफवाह फैला रही है कि ये चाहती है कि हम मतदान में गड़बड़ी कर सकें, हम प्रशासनिक अधिकारियों पर दबाव बना सकें।
हम्म।
चुनाव मैदान के समय इन्होंने, चुनावों के समय इन्होंने बूथ कैप्चरिंग करने की कोशिश की, गोलियां चलवाई, पैसे बांटे, साड़ी बांटी, दारू बांटी, क्या क्या इन्होंने घपले नहीं किए थे मतदान वाले दिन।
अच्छा ठीक, हाँ हाँ
अब ये चाहते हैं कि प्रशासनिक अधिकारियों पर कैसे भी दबाव बनाया जाए, लेकिन जनता जागरूक है, प्रशासनिक अधिकारी समझ चुके हैं कि भारतीय जनता पार्टी मध्य प्रदेश से खत्म होने वाली है।
पांडे साहब वही मैं कहना चाह रहा हूं, हाँ, इसी से जुड़ा एक सवाल मेरा है। जी जी, मैं फिर कॉन्फिडेंस वाली बात पे आता हूं।
जी
आप कह रहे हैं कि जैसे आप एक दावा कर रहे हैं कि साहब डेढ़ सौ सीट, आ, लेकिन ये ये बताइए क्या आ, नजर आप रख रहे हैं अपने प्रत्याशियों पर, आपकी नजर है या कहें तो पैनी नजर है, रख रहे हैं ना आप पांडे साहब?
नहीं, अब कोई सिंधिया बचा ही नहीं। और पहले भी जो सिंधिया जी के साथ गए थे, मैं आपको बता दूं, उनमें से कोई विधायक नहीं जाना चाहता था। सिंधिया जी ने धोखे से दिल्ली बुलाया, सबके मोबाइल जब्त कर लिए और सबको कर्नाटक में बीजेपी की सरकार थी, बेंगलोर में जाकर सबको बंद किया, फिर वहां लालच दिया गया, वहां पैसा दिया गया, लालच दिया गया कि आपका मंत्री पद बरकरार रहेगा, लालच दिया गया कि हार गए तब भी आपको कैबिनेट मंत्री का दर्जा दिया जाएगा।
हाँ चलिए, हाँ अब लोया साहब से एक रिएक्शन ले लिया जाए। हाँ
और सबसे बड़ी बात, सबसे बड़ी बात सुनिए, उस समय लॉकडाउन देश में एक महीना लेट, जो विधायक बेंगलोर में बंद थे उनके कारण एक महीना लॉकडाउन देश में लेट हुआ, लाखों लोग मर गए।
लॉकडाउन लेट हो गया, ठीक,
मध्य प्रदेश की जो खरीद फरोख्त की सरकार थी, लाखों लोगों ने अपनी जानें दे दी उसके लिए।
चलिए शिफ्ट करेंगे, लंबा आंसर हो गया।
और इस्तीफा लेकर कौन आ रहा है वहां से, बेंगलोर से?
पांडे साहब प्लीज, लो, लोया साहब से एक रिएक्शन, लोया साहब प्लीज।
भारतीय जनता पार्टी का नेता वहां से इस्तीफा लेकर आ रहा है।
जी देखिए, तीन विषय उठाए हमारे मित्र ने।
जी ठीक है,
पहला विषय के पैसों से सरकारें बदल जाती हैं, तो इसका मतलब यह हुआ कि आपने नीतीश कुमार को खरीद लिया। वो चुनाव तो हमारे साथ लड़े थे, आज सरकार में आपके साथ है। जिन हेमंत बिस्व शर्मा की बात कर रहे हैं, जब congress पार्टी का एक नेता अपने पालतू कुत्ते से ज्यादा तवज्जो एक नेता को उससे भी कम देगा, तो अगर इसके बाद भी जो लोग congress पार्टी में है तो उन्हें अपने आप पर विचार करने की आवश्यकता है, हमारी आवश्यकता नहीं है।
ठीक है, हाँ।
एक बात और बताता हूँ, मतदान के दिन की आप चर्चा कर रहे हैं, मतदान के दिन किस तरह से congress ने षड्यंत्र को करने की कोशिश की, किस तरह नाती राजा के ड्राइवर की हत्या हुई, वो बड़ा संदेह का मामला है और हमारा उसमें स्पष्ट आरोप है कि वो आपके भीतर का मामला है। आपने उसे फर्जी तरीके से भुनाने की कोशिश की, आपकी हार की हताशा।
ठीक है,
परंतु आज की बात करें हम कि आपको विश्वास क्यों नहीं है। एक तो पहली बात मैंने जो आपसे कहा है, बड़े जिम्मेवारी के साथ कह रहा हूं Madhya Pradesh में भारतीय जनता पार्टी डेढ़ सौ से ज्यादा विधायकों के साथ सरकार बनाने जा रही है और इसके बाद भी हम अपने हर कार्यकर्ता पर उतना ही विश्वास करते हैं क्योंकि वो हमसे विचारधारा के कारण जुड़ा है। वो इसलिए जुड़ा है कि उसे पार्टी में सम्मान मिलता है। congress पार्टी की तरह नहीं है कि एक व्यक्ति का अहंकार चलेगा, उन्होंने कहा चलो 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 तो लोग चले गए।
नहीं, बगावत तो आप, हाँ, बगावत के कारण आपकी भी कई सीटें पेच फंसा हुआ है ना लोया साहब, नाराज लोग हैं, बागी लोग हैं, मान रहे हैं ना आप?
अब आपने उन्हें चलो चलो तो लोग चले गए। ये ललित जी बिल्कुल स्पष्ट स्वीकार करता हूं कि हम ऐसा तो हमने दावा ही नहीं किया कि हम पूरी की पूरी सीट जीत रहे हैं, परंतु जो विधायक जीत कर आ रहे हैं वो जनता उन्हें भारतीय जनता पार्टी के विकास और जनकल्याण की राजनीति के लिए चुन रही है।
ठीक
इसलिए हमें ये विश्वास है कि कभी कोई हमारा कार्यकर्ता हमारा साथ छोड़कर नहीं जाएगा। सत्ता का लालच भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता को नहीं दिया जा सकता। सत्ता हमारे लिए साधन मात्र है जनकल्याण का। सत्ता
ठीक ठीक ठीक। चलिए, लोया साहब के सिग्नल के साथ शायद थोड़ी दिक्कत है, वो फिर से जुड़ेंगे, आ, हम उन्हें फिर से कनेक्ट कर रहे हैं। पांडे साहब लगातार हमारे साथ बने हुए, एक सवाल जरा मैं उनसे पांडे साहब से ले लेता हूं। पांडे साहब, आपने लोया साहब आप तक मेरी आवाज, मैं आ रहा हूं पांडे साहब आपके पास। लोया साहब आप तक मेरी आवाज पहुंच रही हो। बात दरअसल करप्शन को लेकर एक पॉइंट उठा, कुछ नेताओं के नाम आए, ये बड़े हैरत की बात है कि उनके खिलाफ जो जांच चल रही थी उसका कोई अपडेट कभी नहीं आ पाता। सवाल नंबर एक। दूसरा कि करप्शन के मुद्दे पर एक वायरल वीडियो के बावजूद क्या पार्टी की तरफ से, शुचिता वाली पार्टी की तरफ से पूछा गया, बताया गया, कोई नोटिस जारी किया गया? तोमर साहब की मैं बात कर रहा हूं। और तीसरा महत्वपूर्ण मसला, जिस करप्शन को लेकर आप छत्तीसगढ़ में घनघोर एग्रेसिव हो जाते हैं, Madhya Pradesh और बाकी जगह में वो एग्रेसिवनेस नहीं दिखती है। लोया साहब।
ललित जी, दोनों बातों को अलग अलग करता हूं। पहले तो आपने जो नरेंद्र सिंह तोमर जी के बेटे की बात की, उसमें फरियादी भारतीय जनता पार्टी स्वयं नरेंद्र सिंह तोमर जी का बेटा ही फरियादी है।
हाँ, ठीक।
हमने मुरैना में उसमें एफआईआर दर्ज कराई है कि इसकी जांच होनी चाहिए। congress फरियादी नहीं है। पहले मैं आपको एक बात बता दूं।
ठीक,
दूसरी बात बता दूं, हम एग्रेसिव क्यों हैं? हम एग्रेसिव इसलिए हैं कि हम तथ्य और सत्य के साथ बात करते हैं। हमने अगर छत्तीसगढ़ में आरोप लगाया है तो ये बताया है कि एक परिवार में जिसमें एक भी गाय नहीं है, उसकी महिला से दो लाख चौरासी हजार किलो गोबर खा
तो तकनीकी दिक्कत है शायद लोया साहब का जो सिग्नल है।
आप लेकर आइए।
हाँ लोया साहब प्लीज कंटिन्यू।
नहीं नहीं, मैं ये कह रहा हूं कि सत्य और तथ्य यदि आपके पास है तो congress पार्टी को चुनौती है, वो सत्य को और तथ्य को लेकर आए। हम तो सत्य के आधार पर आरोप लगा रहे हैं। तो congress पार्टी, हम तो एक बात कहते हैं, आप कभी भी चुनाव आयोग के पास चलिए, सुप्रीम कोर्ट में चलिए, अपने तथ्य को रखिए, अपने सत्य को रखिए, फिर हम पर आरोप लगाइए। हमने तो आपके मंत्रियों को जेल भेजने तक का काम किया है। हमने जो आरोप लगाए हैं उसके समर्थन में तथ्य प्रस्तुत किया है मीडिया के साथ।
ठीक, चलिए अब अब पांडे सर से रिएक्शन ले लिया जाए। लोया साहब प्लीज। पांडे सर।
जी जी देखिए, अब ये वीडियो है नरेंद्र सिंह तोमर जी के बेटे का। अब हमारे पास तो पुलिस नहीं है ना, जांच तो इसकी पुलिस करेगी, हमारे पास तो ईडी नहीं है ना, जांच तो ईडी करेगी।
नहीं, पुलिस के पास तो वही तो कह रहे हैं लोहिया साहब कि पुलिस के पास तो वो गए हैं ना डॉक्टर साहब,
हाँ
जी, ललित जी, ललित जी, ललित जी, एक छोटा सा दस सेकंड का प्रश्न है मेरा।
जी, हमारे पास तो सीबीआई नहीं है ना। अब ये जो वीडियो है इसकी कम से कम जांच तो होनी चाहिए।
एक सेकंड, सेकंड, एक सेकंड।
अब पंद्रह दिन हो गए इसको, पंद्रह दिन हो चुके हैं।
वो दस सेकंड कुछ कहना चाह रहे हैं, मैं आ रहा हूं पांडे।
क्या हमारी पुलिस इतनी अक्षम है?
हाँ बोलिए लोहिया साहब, कुछ जोड़ना चाह रहे हैं आप?
क्या हमारी पुलिस इतना भी नहीं कर सकती है कि पंद्रह दिन में इस इस वीडियो की जांच कर सके? और जिसने वीडियो अपलोड किया है वो कह रहा है मैं नरेंद्र सिंह तोमर के घर में रहता था, वो कह रहा था मैं सारे सबूत देने को तैयार हूं, वो सब कुछ जांच में सामने आने के लिए तैयार है।
तो सुन लीजिए, ले ले
क्यों नहीं ईडी नरेंद्र सिंह तोमर के बेटे की जांच कर रही है?
प्रश्न।
क्या इस पैसे का उपयोग खरीद फरोख्त के लिए किया जाता है?
अरे
क्या इसी पैसे से विधायकों को खरीदा जाता है? क्या इसी पैसे से सरकारें बनाई जाती है? क्यों नहीं इसकी जांच की जा रही है?
ललित जी,
ये अपने आप में बहुत बड़ा प्रमाण है।
ठीक, हाँ जी,
अन्य कारण तो है ही, जैसे पटवारी भर्ती परीक्षा घोटाला हुआ, विधायक के कॉलेज से टॉपर निकल रहे हैं, पंद्रह पंद्रह लाख रुपए लिए जा रहे हैं, क्यों नहीं उस बीजेपी के विधायक से पूछताछ की गई?
जी ये ये हमारा मैं
ये मामला
कुछ एड ऑन
आपसे पूछ रहा हूं प्रश्न,
तो तीन महीने पुराना है।
करना चाह रहे हैं डॉक्टर पांडे, लोहिया साहब कुछ एड ऑन करना चाह रहे हैं, कुछ सेकंड प्लीज लोहिया साहब बोलिए।
छोटी सी बात एड ऑन करना चाह रहा हूं कि क्या congress पार्टी उस वीडियो की प्रामाणिकता की जिम्मेवारी लेती है? केवल आप ले लीजिए और फिर जांच की मांग करिए।
नहीं वो, अरे भाई,
congress पार्टी ने अपने खुद बयान में की कहा है कि हम इस वीडियो की प्रामाणिकता की पुष्टि नहीं करते हैं।
ये मैं जांच करा, मैं ले रहा हूं जिम्मेदारी, आप इसकी जांच कराइए।
प्रश्न बहुत गंभीर है।
मैं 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 ले रहा हूं जिम्मेदारी, ये वीडियो सही है, जांच कराइए इसकी, हंड्रेड परसेंट सही वीडियो है ये, आप जांच तो कराइए।
एक बनाकर सोशल मीडिया नहीं, अरे आप, आप, आप अपने आपकी पार्टी की अधिकृत लाइन है कि इस, इसकी प्रामाणिकता की हम जांच पुष्टि नहीं
अरे लोहिया साहब जांच एजेंसियां आपके पास हैं और आप कह रहे हैं डॉक्टर साहब जिम्मेवारी ले ले।
अरे भाई, यदि कोई एक फोन भी कर देता है तो ईडी पहुंच जाती है। कोई कह देता है कि congress के किसी कार्यकर्ता ने पैसा लिया तो ईडी पहुंच जाती है।
यार
आज इसकी छह छह वीडियो निकल चुकी है, जिसने वीडियो जारी की है वो पूरे सब जगह मीडिया में इंटरव्यू दे रहा है, पूरा यूट्यूब भरा पड़ा हुआ उसके इंटरव्यू से। वो कहने को तैयार है कि मेरी जांच कर लीजिए, वो और भी प्रमाण देने को तैयार है, वो सारे प्रमाण देने को तैयार है।
तो हम
क्यों नहीं जो आदमी प्रमाण देना चाह रहा है उससे प्रमाण लिए जा रहे हैं, क्यों नहीं उससे बात की जा रही है?
अरे चलिए अब एक वीडियो पे नहीं उलझेंगे, ना ना ना, चलिए वीडियो पे नहीं उलझेंगे। आ, मैं फिर डॉक्टर पांडे आपके पास ही आ रहा हूं। लोहिया साहब प्लीज प्लीज अब अब वीडियो से बाहर आते हैं प्लीज। हाँ डॉक्टर पांडे, मैं फिर आपके पास आना चाह रहा हूं। आप कॉन्फिडेंट थे 150 को लेकर, आ, इस तरह की बातें सोशल मीडिया पर भी जितने ओपिनियन हुए उसमें congress को शुरुआत में अपर हैंड दिखाया गया। मैं वही आपसे जानना चाह रहा हूं कि बार बार जो बयान बदल रहे हैं, निगरानी की बात आ रही है, आपने खुद अभी कहा कि बीजेपी इस तरह की पार्टी है, दरअसल क्या congress आ, कुछ अपने आप को कमजोर या बैकफुट पर महसूस कर रही है? अगर आप कह रहे हैं कि डेढ़ सौ आ रहे हैं तब तो कमजोरी वाली कोई बात नहीं होनी चाहिए। डॉक्टर राम
जी जी, आपका कहना सही है, लेकिन बीजेपी को खुली छूट नहीं दे सकते। पिछली बार करीब 20-25 सीटें ऐसी थी जहां congress और बीजेपी के प्रत्याशी हजार दो हजार वोटों से जीते थे।
हाँ,
तो बीजेपी बेईमानी करने में एक्सपर्ट है, इन्होंने अपने कलेक्टर एसपी बिठा रखे हैं। अभी देखिए ग्वालियर की मैं बता रहा हूं, दो विधानसभा में छह बजे तक वोटिंग हो जानी चाहिए थी, दो दो चार चार हजार लोग लाइन में लगे थे और मना कर दिया वोटिंग नहीं होगी। तब जब congress के कार्यकर्ता पहुंचे, उन्होंने कहा दो दो चार चार हजार लोग लाइन में लगे हुए हैं, क्यों नहीं वोटिंग होगी? तब कहीं जाकर वो वोटिंग नौ बजे तक चली और सबने फिर अपना वोट डाला, क्योंकि वो लोग congress को वोट देना चाहते थे।
ठीक है,
तो इन्होंने मतदान के दिन भी बहुत ज्यादा इन्होंने गड़बड़ की और हमारे जो विधायक हैं प्रवीण पाठक जी, उनका ग्वालियर के कलेक्टर से इस बात पर झगड़ा हो रहा था कि कलेक्टर वोटिंग नहीं करने दे रहा था। उन्होंने कहा ये हमारे वोटर हैं, आप क्यों नहीं वोटिंग करने दे रहे हैं? तो ये काउंटिंग में गड़बड़ी करना चाहते हैं।
ठीक,
ये प्रशासनिक अधिकारियों पर दबाव बनाकर जो सीटें हजार, दो हजार, तीन हजार, चार हजार, पांच हजार से हार जीत होगी, वहां ये गड़बड़ी करना चाहते हैं।
वहां ये गड़बड़ी करना चाहते हैं।
तो हम उस गड़बड़ी को नहीं होने देंगे।
लोहिया साहब, आपके पास इसी सवाल के साथ कि आप इस तरह की गड़बड़ी ब्यूरोक्रेसी को साथ में लेकर, एक बात और है लोहिया साहब की ब्यूरोक्रेसी पर जो शिकायतें हुई हैं कलेक्टर एसपी पर, उनकी संख्या आपके तरफ से ज्यादा है, कोई खास वजह?
हम लोग जी
देखिए, बिल्कुल कोई वजह नहीं है, हम तो सत्य के साथ चलने वाले लोग हैं। हम फिर से कह रहे हैं, यदि हमें कहीं 100-200 से परिणाम बदल सकता होता तो हम तो पिछली बार सरकार में होते, हम तो 1000 से कम वोटों से 23 सीटों पर हारे हैं, परंतु हम तो जनता के निर्णय पर विश्वास करने वाले लोग हैं। और congress
तो सरकार में तो आ ही गए थे आप
जी, जनता, congress पार्टी को ये मालूम है कि जनता उनके साथ नहीं है, जनता तो भारतीय जनता पार्टी के साथ चली गई और चली इसलिए गई कि मतदान के दिन का ट्रेंड बता रहा है कि मध्य प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी किस भारी से भारी बहुमत के साथ जीत कर आ रही है। हमारी सरकार बनाने का काम तो अकेली लाडली बहना ने कर दिया, शेष वोट तो हमें अतिरिक्त हैं जो दो तिहाई बहुमत तक पहुंचाने का काम कर रहे हैं।
जी।
ये बड़ा स्पष्ट रूप से कह रहा हूं। और इस भय में congress पार्टी के लोगों को नींद नहीं आ रही, ये कर रहे एक दूसरे कर
अरे आप, अरे लोहिया साहब, ये आपकी अच्छी बात है, आप लाडली बहना को याद कर लेते हैं, नाराज जीजा जी और जो भांजे हैं उनकी नाराजगी पर आप नहीं बोलते। मैं नहीं सर प्लीज, अब अब मानिए, डॉक्टर डॉक्टर पांडे से एक कमेंट लूंगा मैं।
कभी भी ये अगर बहन हमारे साथ
डॉक्टर पांडे प्लीज।
देखिए, इन्होंने साबित कर दिया ना कि ये वोट खरीदते हैं, विधायकों को खरीदते हैं पैंतीस करोड़ में।
अरे
इन्होंने हमारी बहनों को खरीदने का कोशिश किया, हजार बारह सौ पचास रुपए उन्हें दो महीने पहले दिए जाते हैं।
अरे नहीं,
ये वोट को खरीदने की गंदी राजनीति करते हैं। ये वोट को खरीदने के लिए कितने भी निचले स्तर तक गिर सकते हैं।
मध्य प्रदेश
क्यों नहीं लाडली बहना को बीस साल तक इन्होंने पैसा दिया, क्यों नहीं पांच साल के लिए दिया? यदि इनको लाडली बहना थी तो पांच साल तक पैसा दिए जाने चाहिए था।
ठीक ठीक, चलिए, नहीं नहीं, अब अब उस स्कीम पे नहीं, अरे कल फिर मुलाकात होगी।
और क्यों हमारी लाडली बहना पच्चीस आशा कार्यकर्ताओं को इन्होंने बर्खास्त कर दिया? चुनाव के दो महीने पहले 25 आशा कार्यकर्ताओं को इन्होंने बर्खास्त कर दिया।
हम कहते
चलिए डॉक्टर पांडे, मैं रोक रहा हूं आपको।
हमारी लाडली बहना को जो अतिथि शिक्षक थी, आशा कार्यकर्ता थी, उनको परमानेंट नहीं किया।
डॉक्टर पांडे, लोहिया साहब, अरे दो बजकर सैंतालीस मिनट पर ताप आ गया भाई, रुक जाइए।
तो ये हमेशा चाहे वोट खरीदना हो, विधायक खरीदना हो, सांसद खरीदना हो।
डॉक्टर पांडे, डॉक्टर पांडे, डॉक्टर पांडे, लोया साहब, नहीं मैं आपको रोकना चाहूंगा, प्लीज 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 प्लीज।
ये भ्रष्टाचार के पैसे से खरीदने का काम करते हैं और ये पैसा तो बहनाओं का ही था।
अरे 3 तारीख को अभी फिर मिलेंगे, अभी लंबे चर्चा चलेगी। डॉक्टर पांडे आपका बहुत बहुत धन्यवाद, बृजगोपाल लोया साहब आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद। अच्छी चर्चा हुई, सार्थक चर्चा हुई, चर्चाएं चलती रहेंगी, थोड़े बहुत ताप के साथ भी चर्चाएं हो जाएं तो वो भी चलती रहेंगी। इसी के साथ अढ़ाई का अड्डा में फिलहाल इतना ही, लेकिन खबरें लगातार जारी हैं।